बड़े बुजुर्गों द्वारा बताई गई बहुत ध्यान देने योग्य जरूरी बातें नमबर एक रात को आठ से दस मुनक के पारी में भी गोकर रख दें सुबा इनके बीज निकाल कर अच्छे से चबा कर खाएं इस परियोग से सरीर में खून बढ़ने के साथ ही खून भी साफ होता है नमबर दो रोजाना सुबा एक कली लहसुन की खाएं इससे आपको हाई बीपी के साथ साथ सरीर की कई बीमारियां दूर हो जाएंगे नमबर तेन रात को सोने से पहले हरहर का मुरब्बा खाने से जोडों के दर्द में आराम मिलता है नमबर चार दही जमाने से पहले जिस बरतन में आप दही जमाना चाहते हैं उस बरतन में फिटकीरी का थोड़ा सा चून लगा दे इससे दही गाढ़ा जमता है और खटा भी नहीं होता है 5. अजवाइन के चून का आधा चम्मच देन में तीन बार खाने से ठंड से आया बुखार उतर जाता है 6. मोटापा घटाने के लिए भोजन गीहूं के आटे की जगा जोगे आटे की रोटी का प्रियोग करे 7. सबजियों पर चिपकी गंदगी और बैक्टेरिया साफ करने में फिटकीरी के पानी का उप्योग कर सकते है 8. सुबह खाली पेट अजवाइन का पानी पीने से पेट की सारी गंदगी साफ हो जाती है 9. भूने हुए चने खाने से सरीर में पूरा दिन ताकत बनी रहती है और यह दिमाग और आखों के लिए बहुत ही फैदमंद होते है 10. आटा गुथते समय उसमें थोड़ी सी हल्दी और थोड़ा सा तेसी घी जरूर मिलाना चाहिए इससे रोटियां पौश्टिक बनती है और हमारी सेहत भी अच्छी रहती है 11. काली मेच और मिस्री बराबर मात्रा में मिलाकर इसने और प्रती दिन एक कप दूद के साथ दीन में दो बार सेवन करें इससे दिमाग की कमजोड़ी दूर होती है और अस्मरन सकती बढ़ती है 12. जब किसी को चोट लगती है या घाव होता है तो जहेसी बात है कि उसे खून भी निकलता है ऐसी परिस्तितियों में घाव को फिटकीरी के पानी से धो देना चाहिए और उसके उपर फिटकीरी का चूरन यानी की पाड़ बना कर लगाना चाहिए ऐसा करने से चोट से बहने वाला खून बंद हो जाता है तथा राहत मिलती है 13. जो बंदा दातों पर आग की राख लगाता है उसके दान मोतियों की तरह चमकते है 14. प्याज का पानी पीने से मैदा साफ हो जाता है 15. अजवाइन को गर्म करके चेहरे पर मसलने से चेहरे की दाग धब्बे खत्म हो जाते है 16. सेव खाने से होरन बाद पानी मत पीए वर नगले का कंसर हो सकता है 17. राथ को सोने से पहले आधा चमस सूखा धनिया थोड़े से पानी में भीगो दें और सुबह उठकर इस पानी को छान कर पी लें इससे प्रियाट्स की सारी समस्या दूर होती है और पेट और कप्ड की समस्या भी दूर हो जाती है 18. राथ को टाइट कपड़े पहन कर ना सोय बलकि सादा और ढीली कपड़े पहन कर सोय टाइट कपड़े पहन कर सोने से पेट दबा हुआ रहता है इससे कप्ज की समस्या दूर नहीं होती है 19. सुबह खाली पेट पानी में थोड़ा सा पुदीना डाल कर पीने से चेरे की जाईया और दाग धब्बे दूर हो जाते हैं 20. दूद में मखाने मिला कर खाने से आपकी हड्या मजबूत रहेंगे 21. कोई भी सबजी बनाते समय उसमें थोड़ी सी पीसी हुई काली मिर्च जरू डालें या हमारे स्वास के लिए बहुत अच्छी होती है और पेट को भी स्वस्त रखते है 22. ब्रेट को फ्रीज में नहीं रखना चाहिए 23. प्याज को भी फ्रीज में नहीं रखना चाहिए क्योंकि नमी के कारण प्याज खराब हो जाता है 24. सरसों के दानों को पीस कर सहरत के साथ चाटने से कफ और खासी समाप्त हो जाती है 25. सुखे आवले को बारीक पीस कर प्रती दिन सुबह साम एक चमच दूद या छाच में मिला कर पीने से खूनी बावसी ठीक होती है 26. बच्पन से अगर सरी को पर्याप्त पानी नहीं मिलेगा तो हड़िया भी कमजोर होंगी 27. रोज एक घंटा हसने से 400 कलियोरी उज्जा की खपत होती है जिससे मोटापा भी काबू में रहता है 28. नासपाती का सेवन करने से फेफडो तथ पाचन तंतर से संबंदित रोगों में बहुत लाब होता है अता नासपाती के मौसम में प्रती दिन इसका सेवन अवर्ष्य करना चाहिए 29. किन्धी वी कार्णों से अगर बार बार उल्टी हो रही हो तो सेव के जूस में मिस्री तथा सेंधा नमक मिला कर सेवन करें 30. कुछ लोग हर बड़ी में या दूसरे सब्दों में बहुत ही तेजी से भोजन करते हैं ऐसे लोगों में मोटापा बढ़ने का खत्रा तिन गूना अधिक होता है भोजन हमेशा सांत वातावरण में और चबा चबा कर करना चाहिए ऐसा करने से हम आधी बीमारियों से दूर रह सकते हैं 31. एक चमस सहद में चार बुंदिन निम्बू की रसकी डाल कर मंजन की तरह दातों तथा मसूडों पर मलने से पायरिया रोग से छुटकारा मिलता है या फर्योग दीन में दो बार चरूर करना चाहिए 32. चाय आप कभी भी खाली पेट ना पिए वरना एसीडीटी की तकलिफ हो सकती है चाय के साथ हमेशा बिस्किट या कुछ जरूर ले 33. अकसर कई लोग सबजी को स्वादिष्ट बनाने के लिए उसमें दही डाल देते हैं लेकिन ध्यान रखें अगर आप सबजी में दही मिला रहे हैं तो दही को सबजी में मिला कर पहले उबाल लिजिए इसके बाद सबजी में नमक डाल कर मिलाएं क्योंकि उबाल आने से पहले सबजी में नमक डालने से दही फट जाती है अगर आपको दाद हो गई हो तथा जिसमें बहुत खुजली होती है या पीड़ा होती है ऐसा होने पर थोड़ी सी तुलसी की पतियों में एक चमच निम्बू का रस डाल कर पीस लें यह लेप प्रती दिन दाद पर लगाने से दाद की परिसानी ठीक हो जाती है गी में थोड़ा सा अजवाइन डाल कर गरम करने से घी में पोलिस्टॉल की मातरा घट जाती है जो ब्यक्ति रोज अखरोट खाता है उसको सांस का मर्ज नहीं होता है खाया पी या सब कुछ जल्दी हजम करने के लिए हर बाइट यानि की हर निवाले को खुब चबा चबा कर निगला करें इससे आपको जिंदगी भर कबज, बदहजमी और पेट की गैस की दिक्कत कभी नहीं होगी गुसल खाने या बंद बात्रूम में पेसाव करने से गुर्दे खराब हो जाते हैं हमेशा अपने वासरूम में रोसंदान जरूर रखें ताकि बाहर वाली हवा क्रोश हो सके अगर बात्रूम में बिल्कुल भी हवा क्रोश ना हो तो इंसान को कई बीमारियों का समना करना पड़ सकता है अक्सर आप कुकर में आलू उबालते हैं तो उबालने के बाद कुकर काले हो जाते हैं और फिर उसे कितना भी दगड कर साफ करें तो वा एक बार में साफ नहीं होता है इसके लिए आप आलू उबालने समय उसमें थोड़ा सा नमक और आधा नीम्बू का तुकड़ा डाल कर सीटी लगाएं इससे कुकर भी काला नहीं पड़ेगा और आलू का छिलका भी असानी से निकल जाएगा नमबर चालिस यदि आपको पसीना बहुत आता है तथा आप उसकी दुरगन से परिसान है तो सुबह साम 3 ग्राम आउले का पाउडर पानी के साथ अथवा 20 मिले लीटर आउला का रस सेवन करें इससे गर्मी तथा पसीने आने की समस्या से अराम मिलेगी तथा एसेडिटी की समस्या से भी आपको निजात मिलेगी इसकी आलावा अगर आप नहाते समय नहाने वाले पानी में फिटकीरी मिला कर नहाएंगे तो आपके सरीर से दुरगन्द नहीं आएगी दोस्तो आपको यह जनकारी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और अगर आपको यह जनकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और सेयाद जरूर करें और इसी तरीके के वीडियो देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के बटन को जरूर से दबाएं ताकि जब भी मैं निव वीडियो अपलोड करूंगी तो उसका नोटिफिकेशन आपको मीले सबसे पहले धन्यवाद